लोकसभा चुनाव में चुनाव प्रचार अंतिम चरण की ओर बढ़ रहा है। राजनीतिक दल प्रचार में पूरी ताकत के साथ जुट गए हैं। देहरादून में पीएम की रैली के एक दिन बाद ही कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने उत्तराखंड में तीन रैलियों कर जनता तक अपनी बात पहुंचाई। इन्हीं मुद्दों पर कांग्रेस भवन में महानगर अध्यक्ष लालचंद शर्मा से Khabrain Abhi Tak ने खास बातचीत की।
उत्तराखंड में पहले चरण में मतदान होना है और चुनाव प्रचार प्रसार को लेकर बेहद कम वक्त बचा है पार्टियों के पास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तराखंड में अपनी रैली को संबोधित करके गए तो आज राहुल गांधी के तीन दौरे उत्तराखंड में हैं। किस तरह के दौरे हैं, कार्यक्रम में किस तरह की भीड़ जुटी है, ये जानने की हम कोशिश करेंगे। उत्तराखंड भवन में इस वक्त मौजूद हैं लालचंद शर्मा जी। सर, आपसे जानना चाहेंगे, राहुल गांधी की तीन बड़ी रैलियां हैं, भीड़ जुटा पाएंगे?
नहीं, देखिए, बड़ा उत्साह है लोगों के अंदर। जिस तरह से अभी 16 तारीख को भी राहुल जी देहरादून के अंदर आए थे और अपार जनसमूह जो है उन्हें सुनने के लिए वहाँ पे आया था, और आज श्रीनगर के अंदर भी इसी तरह से अपार जनसमूह वहाँ पे है, क्योंकि अभी एयरपोर्ट से राहुल जी ने जो है उड़ान भरी है श्रीनगर के लिए, और उसके बाद अल्मोड़ा में उनकी जनसभा है, उसके बाद हरिद्वार के अंदर जनसभा है। तो आज पूरा दिन जो है उत्तराखंड की जो है जनसभाओं के द्वारा वो जनता तक अपनी आवाज़ को और जनता के जो वादे किए हैं उन्हें ले जाने का हम लोग काम कर रहे हैं।
बिल्कुल, राहुल गांधी पहले भी आए थे, बीजेपी कहती है उसमें तो भीड़ ही नहीं थी, अब भीड़ के ऊपर डिपेंड कर रहा है क्या पूरा इलेक्शन?
नहीं, देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी क्योंकि अपने आप में घबराई भी पार्टी है आज, और वो समझ चुकी है कि पूरे देश के अंदर राहुल जी ने जो भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाई है, फिरकापरस्त ताकतों के खिलाफ आवाज़ उठाई है, विकास जो उन्होंने वादा किया जनता के साथ, अब भारतीय जनता पार्टी विकास पे कोई बात नहीं कह पा रही है। जो भारतीय जनता पार्टी ने वादे जनता के साथ किया उन पर कोई बात नहीं कह पा रही है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी इन मामलों से आज अपना मुंह फेर के जो दूसरी तरफ हो चुकी है, और वो समझ चुकी है कि जो राहुल जी ने जनता के बीच में जाके इस आवाज़ को उठाया है, जनता भी भारतीय जनता पार्टी से जवाब मांग रही है। तो आज भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो लगातार इस बात को गुमराह करने का काम कर रहे हैं कि कांग्रेस
मतलब हम मानते हैं कि प्रधानमंत्री अपने मन से झूठ बोल रहे हैं, आप इस तरह का आरोप लगाते हैं और राहुल गांधी सच बोल रहे हैं।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। हमारा खुला उन्हें चैलेंज है इस बात के लिए कि राहुल जी ने जिन बातों को उन्हें कहा है उन बातों का जवाब दें राहुल गांधी जी की बातों का। अगर प्रधानमंत्री जी अपने आप में जरा से भी सच्चे होते तो सदन के अंदर राफेल के ऊपर अपना आगे बहस करते। जब राहुल जी ने कहा था आइए मुझसे बहस करिए, वो जवाब देते इस बात का कि उन्होंने रोजगार दिया है, क्योंकि राहुल जी ने कहा दिखाइए कितने लोगों को रोजगार दिया है। आज रोजगार के नाम पर जो है बेरोजगार को ठगने का काम भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री ने किया है।
तो कांग्रेस आरोप लगा रही है कि बीजेपी अपनी रैलियों के माध्यम से झूठ बोलती है और जनता को ठगती है, लेकिन कांग्रेस की रैलियां सच्चाई के ऊपर आधारित होती हैं। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ मैं राव शफात अली, Khabrain Abhi Tak, देहरादून।